Hello Students, ये जो वीडियो है आप लोग के लिए, क्योंकि लगातार बहुत सारे, जब से मैंने मेरा जो ऐप है वो फाइनली आप लोग के लिए आया है, तब से बहुत सारे बच्चे जो हैं वो व्हाट्सएप पे या कॉल कर रहे हैं, लेकिन बहुत कम बच्चों से बात हो पाती है क्योंकि तीन से पाँच के बीच में कुछ ही बच्चों से बात होती है। हर बच्चों से बात करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है और हर बच्चे को वही चीज़ बताने में भी बार बार वही बताना होता है कि ऐप कैसे इंस्टॉल करें। बहुत सारे बच्चों को बड़ा कन्फ्यूज़न हो रहा है। तो आप क्या करें, आ, इस वीडियो के लिंक में आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, वहाँ पर आपको एक ऐप का लिंक मिलेगा। उस ऐप के लिंक को आपको क्लिक करना है मोबाइल में, ठीक है। इसको आप लैपटॉप पे भी चला सकते हैं, मोबाइल में आप कर लीजिए। और जैसे क्लिक करेंगे तो आपको एक आपका जो ऐप इंस्टॉल हो जाएगा और जैसे ही वो इंस्टॉल होगा वहाँ पर आपका मोबाइल नंबर मांगेगा। मोबाइल नंबर डाल के आप ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल दीजिए, आपका ऐप चालू हो गया। सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया गया है और आपका ऐप इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। अब उस ऐप में आप जाएंगे अंदर तो उसमें नीचे की ओर देखेंगे आप होम स्टोरेज ऑप्शन आता है। कई लोग को होम पेज में ही मेरे कोर्सेज दिख रहे होंगे, नहीं दिख पा रहे वहां तो आप स्टोरेज ऑप्शन में जाएं, वहां पर भी आपको दिख रहे होंगे। बेसिकली वहां दो कोर्स अभी आपको दिख रहे होंगे, एक दिख रहा होगा बायोकेमिक मेडिसिन का, ठीक है, एंड दूसरा होगा जनरल पैथोलॉजी का। अब बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन कर रहे हैं कि सर ये बायोकेमिक मेडिसिन का क्या कोर्स है, इसमें आपने ऐसा क्या बताया कि हम उसे लें। आपको बता दें कि जो बायोकेमिक मेडिसिन है, ये इसका जो कॉन्सेप्ट है जो बनाया है हम लोग ने या हमने बनाया है इस कोर्स को, वो इसलिए बनाया है कि जो क्लिनिकल प्रैक्टिस, जो भी बच्चा भी फ्रेशर जिन्होंने बीएचएमएस पास किया है वो अपनी प्रैक्टिस में जाता है, तो जैसे ही वो प्रैक्टिस में जाता है बहुत सारे बच्चे लोग तो क्या डाइवर्ट हो जाते हैं, ठीक, लेकिन जो Homoeopathy प्रैक्टिस करना चाहता है और स्टार्टिंग से पेशेंट को रिजल्ट देना चाहता है तो वो बायोकेमिक मेडिसिन का यूज़ करके अपने पेशेंट को ट्रीट कर सकता है। तो इस कोर्स में पूरे जो Twelve_Tissue_Remedies हैं डॉक्टर शुशलर की, उनको इंडिविजुअली बताया गया है, इंडिविजुअली उनका कॉन्सेप्ट बताया गया है और साथ में ऐसे कुछ पॉइंट्स को भी इसमें अपन ने इंक्लूड किए हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यदि आप AIPGT या दे रहे हो वो भी आपके इसमें क्लियर हो जाएंगे। साथ में यदि आप बीएचएमएस कर रहे हैं तो वो उस बीएचएमएस के कोर्स को भी कंप्लीट करने में यदि क्वेश्चन वहां आता है तो वो भी आप क्वेश्चन यहाँ से आंसर लिख सकते हैं, वो भी लिख दिया गया है। और जो मैक्सिमम कॉन्सेप्ट है वो क्लिनिकली बेस्ड है, जिसमें आपको करीब करीब 300 प्लस डिजीज में 300 प्लस डिजीज के बारे में बताया गया है कि आपको कौन सी बायोकेमिक मेडिसिन यूज करना चाहिए। अब ये आप बोलेंगे आपने कैसे बताया, मैं लगभग 12 से 13 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ और 12 से 13 साल में लगातार बायोकेमिक मेडिसिन को यूज कर रहा हूँ, जिसमें आपको वन एक्स कब यूज करना है, टू एक्स कब यूज करना है, थ्री एक्स कब यूज करना है, फोर एक्स, आपको six X, twelve X, two hundred X, thirty X इतनी पावर में Twelve_Tissue_Remedies आती हैं, उनको आपको कैसे यूज़ करना है, कौन सी पावर में यूज़ करना है, कौन सी डिजीज़ में कम से कम कितने महीने देना है, कितने महीने देने के बाद इस डोज को रिपीट करना है, वो पूरा का पूरा मैंने बताया है। मतलब क्लिनिकल प्रैक्टिस यदि आप चालू करना चाहते हैं तो इस वीडियो, इस कोर्स को आप देखकर अपने क्लिनिकल प्रैक्टिस को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। हो सकता है कि बहुत सारे डॉक्टर्स भी इसको लेना चाह रहे हों, उनको ऑलरेडी सब आता है, तो तब भी वो लेकर अपने नॉलेज को थोड़ा अपडेट कर सकते हैं। क्योंकि जो मेरे 12 से 13 साल की प्रैक्टिस में, जो मैंने अपनी प्रैक्टिस में जो मेडिसिन का यूज़ करके जो परफेक्ट रिजल्ट दिया है, ठीक है, तो उस अकॉर्डिंग इस कोर्स को मैंने बनाया है। उसमें प्रॉपरली स्टेप बाय स्टेप जो कॉमन डिजीजेज हैं जो हमारे क्लिनिकल प्रैक्टिस में को लगातार मिलती हैं, उनमें ये बायोकेमिक मेडिसिन आप दीजिए, 100% आपको रिजल्ट मिलता है। अभी भी मैं अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में यूज़ करता हूँ, लगातार यूज़ करता हूँ, बिना उसके तो मैं प्रैक्टिस करता ही नहीं हूँ, ठीक है। अकॉर्डिंग टू कंडीशन पेशेंट को डील करते हैं, मदर टिंचर का भी यूज़ करते हैं, बायोकेमिक का भी यूज़ करते हैं। लगता है कि इसको सिंगल मेडिसिन सिंगल भी देना है, तो according to clinical condition, patient की कंडीशन के अकॉर्डिंग हमको मतलब प्रैक्टिस करना पड़ता है, ठीक है। लेकिन यहाँ से बायोकेमिक मेडिसिन के बारे में बताया, आप उसको यूज़ करें। जब तक आप वीडियो देखेंगे तो आपको मालूम नहीं चलेगा। हो सकता है कि आप बुक्स पढ़ रहे होंगे, लेकिन इसमें एकदम से आपको एक दिमाग में कॉन्सेप्ट, जैसे आपको बोलूँगा Ferrum Phos, आपने जब मेरा वीडियो देखेंगे तो Ferrum Phos के बारे में आपके दिमाग में पिक्चर बन जाएगी। जब भी वो आपका पेशेंट आएगा तो आपके दिमाग में Ferrum Phos आने लगेगी। जब मैंने जो Kali Mur बताया है, Kali Mur की पिक्चर बना दी है जिसको दिमाग में आप बैठ जाएगी कि भाई हाँ ये कंडीशन है, उसको यहाँ Kali Mur देना ही है। Calcarea Fluor है, ये कंडीशन तो Calcarea Fluor देना है, वो ऑटोमेटिकली आपके दिमाग में वो एक पिक्चर बन जाएगी जब आप पूरे इस कोर्स को देखेंगे, ठीक है। शुरुआत के जो कुछ वीडियोज हैं आप उसमें लिस्ट में देख पाते होंगे, जब आप मेरे कोर्स को क्लिक करेंगे तो वहाँ पूरी लिस्ट बनी हुई है, करीब करीब 49 वीडियोज हैं, ठीक है। और हर वीडियो करीब 30 से 40 मिनट का या 30 मिनट का लगभग आप मान लीजिए एक वीडियो है पूरा, तो पूरा आपको लगभग टाइम लगेगा पूरे वीडियो को देखने में। लगातार वीडियो देखेंगे आप और प्रॉपर नोट्स बनाएंगे तो आपका जो क्लिनिकल प्रैक्टिस है उसमें आप बायोकेमिक मेडिसिन को फ्रीली यूज कर पाएंगे और पेशेंट को क्योर कर पाएंगे। और अपने पेशेंट को मतलब जब तक पेशेंट जो आपके पास आया यदि वो फॉलोअप में नहीं आ रहा है, इसका मतलब आपकी मेडिसिन काम नहीं कर रही है। जब तक पेशेंट फॉलोअप में आएगा तभी आप पेशेंट से पेशेंट बना पाएंगे। और फॉलोअप में लाने के लिए आपको पेशेंट को ठीक करना होगा, पहली बार के डोज में रिजल्ट देना पड़ेगा, और वो आप कहाँ से सीख सकते हैं, बायोकेमिक मेडिसिन के इस कोर्स के द्वारा, तो आप वहां से ले सकते हैं। तो जिन बच्चों के जो क्वेश्चन होंगे I think इस वीडियो से कंप्लीट हो गए होंगे, ठीक है। जो सेकंड कोर्स है जनरल पैथोलॉजी का, उसका मैं एक अलग वीडियो बता दूंगा क्योंकि ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा फिर, उसका मैं आपको अलग बता दूंगा, ठीक है। तो ये जो, जो भी बच्चा बायोकेमिक मेडिसिन के बारे में स्टडी करना चाहता है, कोर्स को परचेस करना चाहता है, तो उसमें इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ बताई गई हैं।
इस वीडियो से आपको लगता है कि जो मैं बताना चाह रहा था या आप जो मेरे से पूछना चाह रहे थे वो I think मैंने आपको पूरा बता दिया होगा, ठीक है। इसके बावजूद भी कोई क्वेश्चन होता है तो आप तीन से पाँच बजे के बीच में डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर आप बात कर सकते हैं और अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं।